मैं जिस पार्टी में जहां हूं निष्ठापूर्ण हूं, मेरी कोई बातचीत किसी से नहीं है।
जी। लेकिन
मैं मुझे तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने बुलाकर जी बोरो मांगा था और मैं बोरो प्लेयर के रूप में यहाँ हूँ।
बोरो जी।
मुख्यमंत्री जी को इसको संज्ञान लाएंगे और कहेंगे कि हमारी गिनती कराई जाए।
हम्म।
कोई इसमें ना कोई झटका देना है ना झटका तो हम लोग के साथ लग चुका, हमारे समाज की गिनती ही छूट गई तो झटका तो हमें लग गया।
झटका आपको जी।
इस
नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, बिहार सरकार ने जब से जातीय गणना के आंकड़ों को सार्वजनिक किया है तब से इसको लेकर खूब सियासत भी हो रही है। विपक्ष तो विपक्ष, लेकिन सत्ता पक्ष में मौजूद लोग भी इस पर सवाल खड़े कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं JDU सांसद sunil kumar pintu जी की, जिन्होंने इस पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। तो आज हम सीधी बात करेंगे sunil kumar pintu जी। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
आपका भी लाइव सिटी को बहुत बहुत सारे व्यूअर्स को मेरे तरफ से नमस्कार।
जी। जी, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा, देखिए जब से बिहार सरकार ने जातीय गणना के आंकड़ों को सार्वजनिक किया है, हमने देखा कि sunil kumar pintu बिल्कुल बमक गए, भड़क गए। क्या हो गया?
<laughs> नहीं, न बमके हैं न भड़के हैं। देखिए, हम अपने समाज के भी प्रतिनिधित्व करते हैं और हमारे समाज की गिनती कहीं न कहीं त्रुटिपूर्ण है।
जी। हम्म।
न मुझे पूरी गणना पर सवाल उठा रहा हूं मैं, न ही जो पब्लिश्ड हुए हैं अन्य जातों को क्या परसेंटेज है उस पर भी मेरा कोई कमेंट नहीं है।
हम्म हम्म।
मेरा सिर्फ आपत्ति है कि दो उन्नीस सौ इकतीस की गणना में हमारा तेली साहू समाज 2.8 था और आज 2023 में 90 साल के बाद हमारी संख्या 2.81 हुई है, अर्थात 0.01%।
हम्म। जी। हम्म हम्म। तेईस। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलकर समाज की आज बैठक भी है हमारी, आज हमारी समाज की बैठक है और हम लोग हर जिले वाइज से आज निर्णय लेंगे और सभी जगह से डाटा कलेक्ट करेंगे कि कौन सा घर छूट गया है, कहाँ रह गया है, और संकलन करके हम लोग उसको माननीय मुख्यमंत्री जी को संज्ञान में देंगे कि आप हमें चाहते हैं कि हम अति पिछड़ा हैं और हम समाज के मुख्य धारा में आए तो हमें हमारा हक गिनती सही करा के दे।
जी जी जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। मतलब आप चाहते हैं कि दोबारा से मुख्यमंत्री nitish kumar गणना करवाएं?
नहीं, हमको दोबारा पूरे की गिनती से नहीं मतलब है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, हम अपने तेली जात की गिनती कम हुई है, हम उसकी गणना के लिए जो छूट गए हैं, जो छूट गए हैं, जो त्रुटिपूर्ण है, उनके लिए हम बोल रहे हैं कि उसकी गिनती कराई जाए।
जी। हाँ, उनकी गणना दोबारा हो। जी। हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म। कराई जाए। अच्छा ठीक है। देखिए, क्या हम ये भी जानना चाहते हैं कि लगातार कई तरह जब से आपने बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाया है तब से कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। हम सीधा सवाल आपसे पूछेंगे, क्या बीजेपी से बातचीत डन हो गई है?
जी नहीं, मैं जिस पार्टी में जहां हूं निष्ठापूर्ण हूं, मेरी कोई बातचीत किसी से नहीं है।
जी। लेकिन बिहार सरकार में मंत्री हैं संजय झा जी, उन्होंने साफ कह दिया है कि आप जहां से आए थे वहीं वापस जाना चाहते हैं और कहीं और से गाइड हो रहे हैं, क्या कहिएगा?
नहीं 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 नहीं, देखिए वो बड़े मंत्री हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी के बहुत नज़दीकी हैं।
जी।
मैं कहीं से आया नहीं था, माननीय मुख्यमंत्री जी माननीय अमित शाह जी से मुझे बोरो मांगा गया था, तो मैं कोई पार्टी छोड़ के नहीं आया था जो मुझ पर ये माननीय संजय झा जी बोल रहे हैं कि मैं कहीं आयोग से गाइड हो रहा हूँ।
हम्म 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 हम्म
मैं मुझे तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने बुलाकर जी बोरो मांगा था और मैं बोरो प्लेयर के रूप में यहाँ हूँ और पूरी तरह मुख्यमंत्री जी के निष्ठा पर उनके साथ हूँ।
बोरो जी। हाँ हाँ साथ है। अच्छा, ये बताइए कि जैसा कि आपने बताया भी है कि अब आप बड़ी बैठक करने वाले हैं, तो क्या इस बड़ी बैठक में sunil kumar pintu कोई बड़ा झटका तो नहीं देने वाले?
जी जी नहीं नहीं, कोई बड़ा झटका नहीं।
जी।
हम अपनी समाज की गिनती पहले माननीय मुख्यमंत्री के संज्ञान में, मुख्यमंत्री जी को इसको संज्ञान लाएंगे और कहेंगे कि हमारी गिनती कराई जाए।
हम्म हम्म हम्म
हमारा मेन ये कहना है, हमको इसमें ना कोई झटका देना है, ना झटका तो हम लोग के साथ लग चुका, हमारे समाज की गिनती ही छूट गई, तो झटका तो हमें लग गया इस जनगणना में, गणना में, सॉरी गणना में, हाँ जातीय गणना में हम पिछड़ गए हैं।
हम्म झटका आपको लग गया। जी। हम्म जी। गणना में, बिल्कुल। हम्म जी।
तो हम अति पिछड़ा में हैं और हमारी गिनती ही नहीं हुई तो हम और पीछे पिछड़ गए।
हाँ, अच्छा ये बताइए कि बड़े बेबाक ढंग से आप बोलते हैं सुनील जी, मतलब जबरदस्त बोल रहे हैं, बेबाक ढंग से बोल रहे हैं, डर उर नहीं लगता है सीएम नीतीश से?
किस बात का डर? किस बात का डर?
मतलब उन्होंने इतिहास रच दिया, हर तरफ वाहवाही हो रही है और आप बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रहे हैं, डर लगता है कि नहीं लगता है?
मैं, मैं नहीं नहीं नहीं, देखिए ये गलत चीज़ है।
जी।
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी मुझे बहुत मानते हैं, अगर मुझे न मानते और उनका स्नेह न रहता तो वो बीजेपी से मुझे नहीं मान बुलाते।
हाँ हाँ। लेकिन हमेशा मुख्यमंत्री जी ये बात कहते हैं कि अगर आपत्ति है तो सोशल मीडिया पोर्टल पर नहीं रखिए, आप आकर बात कर सकते।
जी
क्या आपने कभी उनको फोन करके बताया कि मसला क्या है?
नहीं, हम मैंने आपसे कहा ना कि हम तो डाटा कलेक्ट कर रहे हैं।
जी।
आफ्टर डाटा कलेक्ट होने के बाद माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलेंगे और तब उनकी जानकारी में देंगे कि हमारा ये कहाँ कहाँ जिलों में कौन सा ब्लॉक में कहाँ मोहल्ले टोले छूट गए।
हाँ हाँ। हाँ। जी। कमी कहाँ रह गई है? तो क्या बात हुई है इस दौरान मुख्यमंत्री nitish kumar से?
नहीं, अभी तो मैंने आपसे कहा ना कि अभी तो हमारे आज समाज की बैठक है दो बजे से, आज कुछ प्रबुद्ध लोग आ रहे हैं, ये लोग सभी जिलों में मैसेज देकर सबसे कलेक्ट करेंगे फिगर, तब फिर हम लोग एक बड़ी बैठक करके और पूरा संकलन करके हम लोग माननीय मुख्यमंत्री से मिलेंगे।
जी। हम्म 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 उसके बाद फिर जी। ठीक है, एक आखिरी सवाल आपसे कि जैसा कि मैंने कहा कि बड़े बेबाकी से आप बोल रहे हैं, बहुत कुछ बड़े-बड़े सवाल भी खड़े कर रहे हैं, तो एक सीधा सवाल है, देखिए loksabha chunav काफी करीब है, तो ऐसा हो सकता है कि आपका ये बोलना आपको महंगा पड़ जाए, अगर टिकट नहीं मिलती है जेडीयू से तो फिर क्या करेंगे sunil kumar pintu?
जी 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 देखिए ऐसा है कि 2019 में तो मैं कोई उम्मीदवार भी नहीं था, मैं तो अपने घर पर था, और मुझे बुलाकर उम्मीदवार बनाया गया।
जी। हम्म हम्म हम्म।
और मैं जहाँ से आता हूँ सीतामढ़ी से, माँ सीता की प्रकट स्थली है, मुझे माँ पर पूरा भरोसा है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
अगर 2024 में मुझे जाना होगा तो माँ फिर रात में किसी न किसी के सर पर सवार होकर मुझे फोन करके बुलवा लेगी।
हम्म। बुलवा लेंगे, पूरा भरोसा है।
बस जी हाँ।
तो चलिए, सुना आपने क्या कुछ कह रहे हैं sunil kumar pintu जी। देखिए, बड़ी बात कह दी है, साफ-साफ कह दिया है कि आज बड़ी बैठक करने वाले हैं और उसके बाद सीएम नीतीश से मुलाकात भी होगी। तो अब देखना है कि आगे आगे क्या कुछ होता है, लेकिन इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।